नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्ट्रेटजी में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं बात करूँगा और एक नया, मतलब नया नहीं, और एक कंपनी के बारे में जो देखा जाए तो एक बैंकिंग कंपनी है, मतलब एक बैंकिंग सेक्टर है और साथ ही साथ ये जो बैंक है वो टोटली पीयूसी बैंक है, मतलब एक पब्लिक सेक्टर बैंक है। तो पब्लिक सेक्टर बैंक के बारे में आज बात करूँगा। तो जो एक्चुअली, अ, मतलब सॉरी एक्चुअली देखा जाए तो वो गवर्नमेंट बैंक है। तो इसी कंपनी के बारे में बात करूँगा। कंपनी का नाम आप पहले देख चुके हैं, INDIAN BANK. तो INDIAN BANK के बारे में आज बात करूँगा क्योंकि बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया, सर INDIAN BANK के ऊपर वीडियो बना के दीजिएगा जब कंपनी का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आ जाएगा। तो चलो रिजल्ट तो आ चुके हैं पिछले दिनों में, तो उसी के ऊपर बात करूँगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आपको daily basis stock market information and update चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का चार्ट पैटर्न जो हमें पाँच दिन का चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो देखिए बैंकिंग सेक्टर सबसे ज़्यादा पीटे हुए हैं, क्योंकि देखिए आठ परसेंट तक लॉसेस सिर्फ पाँच दिनों में कंपनी दिया है। और यहाँ पे एक मंथ की चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो एक मंथ में तो करीबन करीबन तेरह परसेंट से भी ज़्यादा, तेरह परसेंट से भी ज़्यादा लॉसेस कंपनी ने दिया है। सिक्स मंथ के बारे में बात कर दूँ, सिक्स मंथ में अराउंड फोर्टीन परसेंट तक कंपनी लॉसेस दिया है। और कंपनी के एक साल के हालत के बारे में बात करूँ तो एक साल में बारह परसेंट तक प्रॉफिट दिया है, बारह परसेंट तक प्रॉफिट। तो यहाँ पे ही शुरू हो चुके हैं कंपनी का प्रॉफिट रेशियो। क्या अभी कंटिन्यू होगा? चलो वो भी देख लेते हैं। पाँच साल में क्या हुआ, हालत खराब, कितना fifty nine percent, around sixty percent तक कंपनी का लॉसेस। सिक्सटी परसेंट लॉसेस मतलब आप समझ लीजिए आपका फंड का तो मतलब पूरा का पूरा राम राम सत्य है हो गया, क्योंकि सिक्सटी परसेंट लॉसेस मतलब आपका कंपनी के ऊपर भरोसा ही उठ जाएगा। मैक्सिमम चार्ट पर ओपन कर दूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं फोर्टी एट परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न। तो देखिए फोर्टी एट परसेंट पॉजिटिव रिटर्न ये सबसे इंपॉर्टेंट बात नहीं होते। जब कोई लोग अगर निवेश करके रखे थे तीन सौ चार सौ रुपया में और वो कंपनी अभी चल रहा है करीबन करीबन देखा जाए तो एक सौ पचास रुपया में, तो मान के चलिए कितना लॉसेस चल रहा है, अराउंड सिक्सटी परसेंट। तो सिक्सटी परसेंट कोई भी कंपनी के ऊपर लॉस अगर चले तो सबसे पहले पैनिक सिचुएशन क्रिएट करके रिटेल जो निवेशक है, जो आम निवेशक है, वो क्या करेंगे, वो इस कंपनी के ऊपर इस लॉसेस लेकर ही माल बेच देंगे। तो देखिए इन्वेस्टमेंट मतलब इन्वेस्टमेंट का मतलब ये नहीं है कि, कि कोई भी कंपनी के ऊपर निवेश कर दूँ और अगर लॉस हो तो मैं निकल जाऊँ, मतलब जितना फंड बचे उतना ही अच्छा है। इस तरीके से सोच मत, मत करिए, मतलब इस तरीके से सोच मत रखिए। अगर इस तरीके से सोच रखेंगे तो आप कभी भी पैसा नहीं बना पाएँगे। तो आपको क्या करना है, आपको हमेशा अच्छा खासा स्टॉक में बने रहना है। जब अच्छा खासा स्टॉक आपको हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार परसेंट तक भी रिटर्न दे सकते हैं, उसके लिए आपको टाइम पीरियड देना होगा, उसके लिए आपको एफर्ट देना होगा, उसके लिए आपको टाइम देना होगा, तभी आप उस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू कर सकते हैं। तो चलो इस कंपनी के बाकी डिटेल्स भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं कंपनी के ऊपर गुड न्यूज़ भी दिखा देता हूँ।
जितने सारे दोस्त निवेश करके रखे हैं और 60-50 परसेंट तक लॉसेस लेकर भी रखे हैं, तो उसके लिए एक तो पॉजिटिव न्यूज़ दे सकता हूँ, वो क्या है, आपको साढ़े पाँच रुपया का dividend मिलने वाला है। मान के चलिए आपका सौ शेयर आपके निवेश करके रखे हैं और आपका लॉसेस चल रहा है फिफ्टी परसेंट, फिर भी आपको मतलब यहाँ पे तो पैनिक सिचुएशन क्रिएट हो ही चुका है, एक्स्ट्रा बेनिफिट के हिसाब से आपको साढ़े छः सौ रुपया आपको मिल जाएगा इस कंपनी से। तो देखिए इस टाइप कंपनी, गवर्नमेंट कंपनी हर क्वार्टर में आपको प्रॉफिट देते रहते हैं, क्योंकि इसको, इसका प्रॉफिट तो होते हैं, प्रॉफिट होने के बाद भी वो उस तरीके से ग्रोथ नहीं करता जिस तरीके से प्राइवेट बैंक ग्रोथ करते हैं। आप H D F C bank को मान लीजिए, I C I C I bank, Kotak bank, तो इस तरीके से बैंकिंग के ऊपर आप देख लेना किस तरीके से कंपनी का ग्रोथ हो रहा है, उसका प्रॉफिट भी बढ़ रहा है, उसका मार्जिन भी बढ़ रहा है, साथ ही साथ आपको रिटर्न भी अच्छा खासा दे रहा है। तो मेरे कहने का मतलब है आप कौन सा बैंक के ऊपर निवेश कर रहे हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं, वो सबसे पहले आपको देखना है। तो अभी कंपनी का क्वार्टर फोर का रिजल्ट भी दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो रिजल्ट है वो करोड़ करोड़ों में है और करोड़ों में जो फिगर है, जो फर्स्ट कॉलम है वो क्यू फोर और सेकंड जो कॉलम है क्यू थ्री एंड थर्ड जो कॉलम है क्यू फोर। इसका मतलब यहाँ पे इस क्वार्टर का रिजल्ट, यहाँ पे पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, यहाँ पे पिछले सालों का रिजल्ट। तो चलो वो इसके ऊपर भी बात कर लेता हूँ। टोटल इनकम के बारे में बात करूँ तो करीबन करीबन one lakh sorry eleven thousand four hundred crore का टोटल इनकम हुआ। और दूसरी बात, यहाँ पे कंपनी ने पिछले क्वार्टर में कितना किया था, one one sorry eleven thousand four hundred eighty crore का, पिछले साल में था टेन थाउजेंड फोर हंड्रेड करोड़ का। इसका मतलब यहाँ पे इनकम में year of year basis growth हुआ, मगर क्वार्टर ऑफ क्वार्टर बेसिस उतना खास ग्रोथ नहीं हुआ। और उसके बाद कंपनी के एक्सपेंस के बारे में बात करूँ तो टोटल एक्सपेंडिचर जो आपको देखने को मिला वो 8600, जो पिछले क्वार्टर में था 8100, पिछले साल में था 8000। इसका मतलब इनकम जिस तरीके से हुआ उसके हिसाब से एक्सपेंस थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, क्योंकि पिछले क्वार्टर में तो इनकम ज़्यादा हुआ था, एक्सपेंस थोड़ा सा कंट्रोल किया हुआ। तो यहाँ पे कुछ डेटा आपको यहाँ पे देखने को मिला। अभी देखना है कंपनी ने प्रॉफिट क्या किया, उससे पहले कंपनी का प्रोविजनिंग आपको देखना है। तो प्रोविजनिंग यहाँ पे आप देखेंगे तो अराउंड आप प्रोविजनिंग के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे कंपनी का जो प्रोविजनिंग है वो अराउंड 1913, पिछले क्वार्टर में कितना था 2493, पिछले साल में था 1589। इसका मतलब प्रोविजनिंग बहुत अच्छा खासा कंट्रोल किया कंपनी ने। पिछले जो क्वार्टर था उसके मतलब फिगर देखे तो उसके फिगर से पता चलता है कि कंपनी का प्रोविजनिंग करीबन करीबन 500 करोड़ का टोटल कम हुआ है। तो जितना कम होगा प्रोविजनिंग उतना ही कंपनी के लिए खास है, उतना ही कंपनी के लिए पॉजिटिव है।
अभी देखना है कंपनी का प्रॉफिट कितना हुआ, तो net profit for the period आप देखेंगे तो 984 करोड़ का प्रॉफिट हुआ। जो पिछले क्वार्टर में इनकम तो ज़्यादा हुआ था, एक्सपेंस भी कम किया था, मगर प्रॉफिट देखिए कितना 689 करोड़ का प्रॉफिट हुआ। इसका मतलब प्रॉफिट का मार्जिन यहाँ पे बढ़ चुके हैं, मगर साल भर में आप देखेंगे तो पिछले साल में 1700, तो अराउंड दो गुना ज़्यादा, दो गुना ज़्यादा प्रॉफिट कंपनी ने पिछले सालों में किया था। तो ये था कंपनी के एक इंफॉर्मेशन। इस इंफॉर्मेशन से क्या आपको सीख मिला? यहाँ पे कंपनी का जो एक्चुअली प्राइवेट मतलब पब्लिक सेक्टर जितने सारे बैंक्स है उसमें परफॉर्मेंस हमेशा अप्स एंड डाउन लेकर ही चलते हैं। हाँ, मैं ये नहीं कहूँगा कि प्राइवेट कंपनी में ऐसा नहीं होता, हाँ ऐसा भी होता है, मगर वो कंटिन्यूअसली प्रॉफिट को मेंटेन करते हैं। यहाँ पे भी कंटिन्यूअसली प्रॉफिट को मेंटेन किया, मगर आप देखेंगे तो पिछले सालों से, पिछले क्वार्टर की तुलना से अच्छा हुआ, मगर पिछले सालों से और भी अच्छा होना चाहिए था। अराउंड टू परसेंट कंपनी का प्रॉफिट डाउन हो गया, तो मतलब फिफ्टी परसेंट कंपनी का प्रॉफिट डाउन हो गया। इसलिए देखिए अर्निंग पर शेयर भी यहाँ पे कंपनी का क्रम देखने को मिला 7.90, जो पहले था 5.54, पिछले साल में था 15.13। इसका मतलब अर्निंग पर शेयर भी 50% कम हो गया। अभी देखना है कंपनी का एनपीए कितना है। तो कंपनी का एनपीए के बारे में बात करूँ तो आप देख सकते हैं कंपनी का नेट जो एनपीए है, नेट एनपीए आप देखेंगे तो 2.27, पिछले क्वार्टर में भी 2.272 था, पिछले सालों में था 3.37। इसका मतलब एनपीए बहुत कम हुआ, पिछले क्वार्टर से भी थोड़ा सा कम हुआ। तो एनपीए जितना कम होगा, प्रोविजन जितना कम होगा, उतना ही बैंकिंग के लिए ज़्यादा पॉजिटिविटी देखने को मिलेगा, क्योंकि NPA actually non performing asset होते हैं। मान के चलिए आपका एक बिजनेस है, उस बिजनेस में कुछ चीज़ ऐसे है जो आप बिजनेस में फैला के रखा है जिसमें आपको कुछ अर्निंग नहीं हो रहा है, तो उसका जो डिप्रिसिएशन हो रहा है, मतलब उसका जो डिप्रिसिएशन हो रहा है वो एक्चुअली आपके लिए एक एक्सपेंस है। तो आप एक गाड़ी खरीद के रखे हैं जिसको आप रीयूज नहीं कर रहे हैं, उसका मतलब आप आज गाड़ी खरीद के रखे 4 लाख से, आप 5 साल में उसको 4 लाख, मतलब 4 लाख नहीं 50% में भी आप, आप उसको बेच नहीं पाएंगे। आ, तो इसका मतलब उसका डिप्रिसिएशन निकल गया। तो सेम टू सेम यहाँ पे जो प्रोविजनिंग होते, मतलब एनपीए होते हैं वो नॉन परफॉर्मिंग एसेट होते हैं बैंकिंग के लिए, तो वो जितना कम होगा उतना ही बैंकिंग, बैंकिंग के लिए खास है। तो कंपनी का रिटेल बैंकिंग से किस तरीके से अर्निंग हुआ वो भी आपको देखना चाहिए। तो रिटेल बैंकिंग और कॉर्पोरेट बैंकिंग दोनों से आप देखेंगे तो कॉर्पोरेट बैंकिंग से कंपनी का अर्निंग हुआ 3800, जो पहले था 3900, पिछले सालों में था 3892। तो यहाँ पे फिगर जो है थोड़ा सा अप्स एंड डाउन है। और रिटेल बैंकिंग से देखा जाए तो 3800, जो पहले था 3900, पिछले सालों में था 3100। तो यहाँ पे भी पोजीशन थोड़ा सा ग्रोथ नजर आ रहा है पिछले सालों की कंपेयर में।
तो ये था कंपनी का पूरा डिटेल्स। तो क्या अभी इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू करना चाहिए? देखिए सर, एक इस कंपनी के ऊपर सर मैं एक ही बात कहूँगा, पहले तो कंपनी के 14% डेप्थ ऑफ इक्विटी है, अराउंड 5 लाख साढ़े पाँच लाख से भी ज़्यादा इसका कर्जा है। कंपनी उस कर्जा को मिटाने के बाद भी कंपनी प्रॉफिट कर रहा है, चार, चार हज़ार करोड़ तक कंपनी प्रॉफिट किया, हाथ में कैश भी शानदार है, कंपनी का हर पैरामीटर आपको अच्छा दिखेगा। फिर भी कंपनी का पी रेशियो तो बहुत रीजनेबल प्राइस में है। कंपनी देखिए बुक वैल्यू के नीचे ट्रेड कर रहा है, ये सबसे बड़ी बात होती है। तो इतना पॉजिटिविटी होने के बाद भी आपको जो मिला वो तो आपको देखना चाहिए ना। तो आपको क्या मिला? लॉसेस मिला। इसका मेन वजह है कंपनी गवर्नमेंट कंपनी है। गवर्नमेंट कंपनी, इसका मतलब गवर्नमेंट कंपनी प्रॉफिट तो अच्छा खासा देगा आपको, बोनस रिटर्न इस तरीके से बहुत चीज़ अच्छा खासा देगा। देखिए dividend साल भर में आपको एक दो बार करके dividend आपको देता रहेंगे। तो इसमें क्या होगा, कंपनी आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट तो देगा, मगर कंपनी आपको, अ, रिटर्न के हिसाब से नेगेटिव रिटर्न देगा। तो मेरे कहने का मतलब है आप इस टाइप कंपनी के ऊपर निवेश कर रहे हैं तो आप ये सोच के निवेश करिए कि आपका पैसा कभी भी दो गुना चार गुना पाँच गुना नहीं होगा। क्योंकि देखिए कंपनी जब तक गवर्नमेंट जब तक इस कंपनी मतलब बैंकिंग को नहीं प्राइवेट मतलब प्राइवेट को बेचेंगे तब तक इस कंपनी उतना ग्रोथ नहीं कर पाएंगे मेरे हिसाब से। बाकी मैं गलत भी जा सकता हूँ। तो आशा करता हूँ इस कंपनी के सारे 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 के सारे इन्फॉर्मेशन आपके अवेलेबल हो चुके हैं। तो मेरे इस वीडियो को आपको अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।